हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के इस बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आज के सेशन में हमें चर्चा करनी है भारतीय राजनीतिक चिंतक वाली सीरीज के अंतर्गत। आज के सेशन में हम बात करेंगे एक बेहतरीन पर्सनालिटी पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में। हालांकि जितनी भी पर्सनालिटियों पर अभी तक हमने चर्चा की है वो सभी अपने समय के विशेष विद्वान रहे हैं दोस्तों, है ना। तो, अ, उसी क्रम में हमें आज हमें एक अपने पूर्व और प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू पर भी चर्चा करेंगे और इनके राजनीतिक विचारों के संबंध में पूर्ण संपूर्ण रूप से और व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, सेशन थोड़ा सा लंबा हो सकता है, ज्यादा लंबा नहीं होगा, लेकिन हमारा प्रयास इस सेशन में ये रहा है कि इनके संपूर्ण विचार, संपूर्ण विचार एक ही सेशन में कंप्लीट कर लिए जाए, जिससे कि भाग एक, भाग दो, भाग तीन वाले जो, अ, समस्या है ना वो वहीं ख-, समाप्त हो जाए, खत्म। क्योंकि एक भाग देख लेते हैं फिर आपकी कमेंट आती है सर दूसरा भाग नहीं मिल रहा, तीसरा भाग नहीं मिल रहा, तो वो सारी समस्या ही खत्म कर दी। अब यहाँ पर देख सकते हैं ना, राष्ट्रवादी विचार, लोकतंत्र संबंधी विचार, विश्व शांति के संबंधी विचार, पंचशील, गुटनिरपेक्षता, तो जितने भी इनके विचार थे ना, लगभग सभी विचार इसके अंदर समाहित कर दिए गए हैं आज के ही सेशन में, और एक ही पार्ट में कंप्लीट करेंगे। इसीलिए लिखा है संपूर्ण अध्ययन एक ही वीडियो में। क्लियर है ना? चलिए बढ़ते हैं, शुरू करते हैं दोस्तों सेशन को, आगे बढ़ते हैं, डायरेक्टली सेशन पर मूव करेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, सेकेंड ईयर के सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो ये थर्ड यूनिट में सेकंड टॉपिक आज हमारा होने जा रहा है गांधी जी पर। तीन पार्ट के माध्यम से उनका सेशन कंप्लीट किया है हमने। आज हम बात करेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू पर, ठीक है ना। और इनके अंतर्गत क्या-क्या बात करने वाले हैं दोस्तों, क्या-क्या बात करने वाले हैं आज के सेशन में, क्या-क्या डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इनके राष्ट्रवादी विचारों पर डिस्कस करेंगे, उसके बाद धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र संबंधी विचारों पर डिस्कस करेंगे, इसके बाद लोकतंत्र संबंधी विचारों पर, पंच विश्व शांति और पंचशील के सिद्धांत पर, उसके बाद गुट निरपेक्षता की नीति के संबंध में। तो कुल मिलाकर के इन पांच बिंदुओं पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। आइए दोस्तों एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। हर एक सेशन की तरह मैं इसमें भी आप लोगों से वही बोलूंगा, रटने का, रटने का प्रयास ना करें तो ज्यादा बेहतर होगा। किस किस विद्वान के कौन कौन से विचारों को रटने जाओगे यार आप लोग, है ना। इसलिए व्यवहारिक रूप से समझते हुए, एज ए स्टोरी समझते हुए आप लोग आगे बढ़े। एक बात और, एकदम खुले ओपन में, एकदम खुली बात है दोस्तों, छुपाने जैसी कोई बात नहीं है। देखिए, जो सेशन में तो क्या इस दुनिया का कोई भी टीचर लेकर आएगा ना, तो कंप्लीट लेकर नहीं आएगा, याद रखिएगा, कंप्लीट डेटा लेकर नहीं आता है।
है ना। तो ये जो डेटा है ना, ये हाँ आपके एग्जाम के लिए सफिशिएंट है, लेकिन अगर आप पूर्ण रूप से इनको जानना चाहते हैं, इन विचारों को, जैसे कि गांधी जी के, माफ कीजिएगा, नेहरू जी के राष्ट्रवादी विचार जानना चाहते हो, तो अब ये एक या दो स्लाइड में आपके ये विचार कंप्लीट करवा दिए गए हैं। लेकिन जब आप पुस्तक से पढ़ोगे तब आप इनको पूरी गहराई से और समझ पाओगे। ये जो सेशन होते हैं ना, ये आपको आपका जो अध्ययन होता है पुस्तकों का, उनको ईजी बनाने के लिए लाए जाते हैं। कॉलेज में लेक्चर होते हैं, काय के लिए होते हैं? ताकि वो टॉपिक आप एक ही दृष्टि में समझ जाए, आपके लिए ईजी हो जाए। उसी दृष्टिकोण से ये लेक्चर ले लिए जाते हैं दोस्तों, ताकि आपको जब पढ़े ना तो पढ़ने में दिक्कत ना आए, एक ही बार में पढ़ते ही समझ आना चाहिए, है ना। तो इसी प्रकार से थोड़ा सा व्यवहारिक स्टोरी की तरह समझने का प्रयास करेंगे तो सब इजी होता चलेगा। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जवाहरलाल नेहरू, जो कि एक ऐसा व्यक्तित्व, एक ऐसा व्यक्तित्व जो कि दोस्तों पहले तो कि एक हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं और प्रथम प्रधानमंत्री रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री होने, प्रधानमंत्री बनने से पहले इन्होंने जो संघर्ष किया है देश के लिए, उस कारण से भी दोस्तों, या कहें कि इनके अपने बलिदानों के कारण, या कहें कि दोस्तों इनका जो संघर्ष रहा है, इनकी जो भूमिका रही है, है ना, उन जो स्वतंत्रता संबंधी आंदोलन रहे हैं उनमें इनकी भूमिका को देख करके इनका व्यक्तित्व और ज्यादा निखर जाता है। रीजन क्या है दोस्तों कि इन्होंने इतना संघर्ष किया है, गांधी जी के समकालीन थे चूंकि ये गांधी जी के साथ मिलकर के इन्होंने इतना संघर्ष किया है जो कि हर कोई, और वर्तमान नेताओं की अगर बात कर ले तो एक है ना, चेहरे पर अपना हंसी आ जाती है। एक कहानी तो हकीकत है दोस्तों कि किसी ने यूट्यूब पर ही मैंने एक बार कोई वीडियो प्ले करा तो उसमें ही एक बात सम, आ, देख सुनी थी मैंने कि उस पर कहा गया था कि अगर जो नेता, जो राजनेता हमारे पास जो 1947 के टाइम पर थे, अगर ऐसे नेता सिर्फ आज वर्तमान में अगर पाँच साल के लिए राजनेता ऐसे आ जाए तो हकीकत में भारत को अमेरिका बनने से कोई रोक नहीं सकता, है ना। लेकिन आज तो एक भी नेता हमारे पास ऐसा होता ही नहीं, हमारे पास तो क्या किसी राष्ट्र में ढूंढने से भी नहीं मिलते इस प्रकार के नेता। चलिए छोड़िए, ये तो थी सामान्य बात दोस्तों। अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं, टॉपिक से संबंधित चर्चा करते हैं। दोस्तों आज हमें बात करनी है जवाहरलाल नेहरू पर, जवाहरलाल नेहरू पर और जवाहरलाल नेहरू के सभी आवश्यक जितने तथ्य हैं या जितने भी उनके विचार हैं उन सब पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले आप ये देखिए कि राष्ट्रवादी विचार, राष्ट्रवादी विचार क्या होते हैं या फिर राष्ट्रवाद क्या होता है। राष्ट्रवाद समझ लेंगे तो राष्ट्रवादी विचार आपके माइंड में क्लियर हो जाएंगे। राष्ट्रवाद का मतलब सिंपल सा होता है दोस्तों, जब किसी व्यक्ति में अपने देश के प्रति श्रद्धा और भक्ति जाग उठे।
अपने देश के प्रति श्रद्धा और भक्ति जाग उठे। इसका मतलब क्या हुआ कि उसके अंदर अपने देश को लेकर के देश प्रेम जागृत हो चुका है और देश के हित में या देश के लिए प्रेम जागृत होना ही राष्ट्रवाद कहलाता है, याद रखिएगा इतना, है ना। तो दोस्तों राष्ट्रवादी विचार का मतलब यह हुआ कि जब जनता में, जब संपूर्ण जनता में अपने राष्ट्र के प्रति जब श्रद्धा और भक्ति या राष्ट्र प्रेम जागृत हो जाता है और व्यक्ति अपने राष्ट्र के लिए अपना सर्वस्व बलिदान करने को तत्पर हो जाता है, उसी को हम कहेंगे राष्ट्रवादी भावना या राष्ट्रवादी, है ना, राष्ट्रवादी विचार। तो अब यहां पर समझिए, क्या नेहरू जी प्रारंभ से ही राष्ट्रवादी थे? एक प्रश्न उठता है, क्या नेहरू जी प्रारंभ से ही राष्ट्रवादी थे? तो हम कहेंगे बिल्कुल नहीं दोस्तों, बिल्कुल नहीं, है ना। प्रारंभ से ये राष्ट्रवादी नहीं थे, लेकिन हाँ, जब इनका जन्म हुआ था, नेहरू जी का जब जन्म हुआ था, उस समय देश में एक राष्ट्रवाद की लहर प्रारंभ हो चुकी थी। राष्ट्रवादी विचार, विचारों की लहर प्रारंभ भारत में हो चुकी थी। कई प्रकार के स्थानीय आंदोलन भी प्रारंभ हो चुके थे, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू दोस्तों एक ऐसे व्यक्ति रहे हैं, एक ऐसे व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने अपने जीवन के नौ साल जेल में बिताए, नौ साल जेल में बिताए। किस कारण से? क्योंकि इनके समय में दोस्तों जब इनका जन्म हुआ था, जैसा मैंने अभी बताया कि राष्ट्रवादी भावना या राष्ट्रवादी लहर जो है देश में चल रही थी, चल रही थी। उस समय, उस समय अंग्रेजी सरकार के द्वारा भारतीय लोगों के साथ में इस प्रकार से अत्याचार किए जा रहे थे या उनके अधिकारों को इस प्रकार से कुचला जा रहा था कि भारत का प्रत्येक व्यक्ति ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध खड़ा होने को तैयार हो चुका था। इस सब के अलावा सरकार के योगदान से ही, सरकार के योगदान से, एक बात याद रखिएगा दोस्तों, नकारात्मक में सकारात्मक भूमिका तलाशने का प्रयास किया करें। ब्रिटिश सरकार का सबसे बड़ा योगदान भारत को लिए पता क्या रहा है कि ब्रिटिश सरकार ने ही, या कहें कि अंग्रेजों ने भारतीय जनता के मन में भारत के प्रति देश प्रेम की भावना जागृत की, ना चाहते हुए भी। याद रखिएगा, अगर अंग्रेज, अगर अंग्रेज भारतीयों पर अत्याचार नहीं करते तो भारतीयों के मन में कभी देश प्रेम की भावना जागृत होती ही नहीं, क्योंकि पिछले हजारों साल से तो कभी भारतीयों के मन में कभी ऐसी भावना जागृत नहीं हुई कि ये मेरा देश है। अंग्रेजों के आने के बाद जब जनता एकाग्र हुई, एकाग्र होकर एकजुट होकर के जब इन्होंने आंदोलन प्रारंभ किए, तब जनता के मन में राष्ट्र प्रेम जैसी कुछ बात अपने मस्तिष्क में आई। उससे पहले राष्ट्रवादी कोई विचार था ही नहीं।
और ये जो राष्ट्रवादी विचार था जो अंग्रेजों ने जनता में जगाया, उससे नेहरू भी जो है वंचित नहीं रह पाए। मतलब ये दोस्तों कि नेहरू के समय में देखिए सेकंड कंसेप्ट इसका देखिए, इसमें देखिए कि उस समय में, उस समय में दोस्तों उन्नीस सौ चार पांच में, उन्नीस सौ चार पांच में एक जापान जो कि एक छोटा सा देश है, छोटा सा देश है, उसने एक महान देश रूस, विश्व का सबसे बड़ा देश रूस पर विजय प्राप्त कर ली। उन्नीस सौ चार पांच में जापान ने रूस पर आक्रमण किया और उसको विजय प्राप्त कर ली उस पर। तो इस विजय से भारतीयों के मन में एक बात स्पष्ट हो गई, और कौन सी बात स्पष्ट हो गई कि जो गोरी सेना है, जो गोरी सेना है ना, गोरी फौज है, गोरी सेना है, वो अजय नहीं है, उनको भी हराया जा सकता है, जैसे कि जापान ने रूस को हराया। तो यहां से एक हिम्मत, एक मोटिवेशन मिला भारतीय जनता को, है ना। लॉर्ड, उसके बाद में कुछ हरकतें यहां पर वायसराय वगैरह ने भी की थी। लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था, उन्नीस सौ पांच में बंगाल का विभाजन किया दोस्तों, है ना, बंगाल का विभाजन किया लॉर्ड कर्जन ने, बंगाल का विभाजन किया। क्यों किया था? हिंदू मुस्लिम फूट डालने के लिए, क्योंकि बंगाल उस समय दोस्तों आंदोलन, ये जो राष्ट्रवादी आंदोलन थे, आंदोलनों का एक क्षेत्र, एक रण बन चुका था, एक रण क्षेत्र बन चुका था। सरकार को अब तक क्लियर हो चुका था क्योंकि जितने भी आंदोलन प्रारंभ हो रहे थे ना, वो बंगाल से ही हो रहे थे। तो सरकार ने एक चाल चली, उन्होंने सोचा कि, कि अगर बंगाल को दो भागों में तोड़ दिया जाए, दो भागों में कैसे, एक हिंदू जिसे पश्चिम बंगाल था दोस्तों, उसमें हिंदू आ, मतलब कि बंगाल में आ, उसका विभाजन कुछ इस प्रकार से किया गया था कि स्पष्ट हिंदू मुस्लिम भी ना हो सके, मतलब कुछ हिंदू मुस्लिम बांग्लादेश में चले जाए और कुछ मुस्लिम पश्चिम बंगाल में जाए, जिससे क्या है कि इनका विवाद आपस में बना रहे। इनमें जो एकता थी बंगाल में, हिंदू मुस्लिम एकता बंगाल में ही देखी, बंगाल में बेहतर तरीके से देखी जा सकती थी। तो उस एकता को तोड़ने के लिए अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन किया, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किया। तो बंगाल विभाजन किया और इस बंगाल विभाजन के कारण जनता इतनी रुष्ट हुई कि स्वदेशी स्तर पर, माफ कीजिएगा स्थानीय स्तर पर आंदोलन प्रारंभ हो गए। तो ये जो जनता के आंदोलन हुए, ये आंदोलन इतने उग्र होने लगे कि प्रत्येक व्यक्ति अब इस आंदोलनों में भाग लेने लग गया था। तो इन सभी हरकतों का, इन लॉर्ड कर्जन की इस हरकत का परिणाम ये हुआ कि अब जो है नेहरू जी के मन में भी राष्ट्रवादी विचार आ चुके थे, राष्ट्रवादी भावनाएं घर कर चुकी थी और अब वो भी ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हो चुके थे, ब्रिटिश सरकार से द्वेष रखने लग गए थे।
और इस सबको लेकर के ही नेहरू ने अपनी पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा भी है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा है कि किसी भी पराधीन देश के लिए राष्ट्रीय स्वतंत्रता उसकी पहली आवश्यकता है, पहली आवश्यकता है। कोई भी अगर राष्ट्र जो कि गुलाम है, पराधीन है, उसके लिए उसे स्वतंत्रता, उसके विकास के लिए या कहें कि उसके अस्तित्व के लिए ही स्वतंत्रता सबसे पहली आवश्यकता, सबसे पहली आकांक्षा है उसकी। मतलब कोई भी देश सबसे पहले स्वतंत्र होना चाहेगा, है ना। इसी को दोस्तों, इसी के साथ में नेहरू जी, नेहरू जी ने जब उनके अंदर राष्ट्र प्रेम की भावना जागृत हुई, अर्थात कि जब वो राष्ट्रवादी बने, तो उनका मानना था कि राष्ट्रवाद के आधार पर ही कोई देश अपनी राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक प्रगति कर सकता है। क्या कर सकता? सामाजिक प्रगति कर सकता है, ठीक है ना। किस आधार पर दोस्तों? जब देश स्वतंत्र होगा, जब देश स्वतंत्र होगा तभी जाकर के उसके अंदर राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक, मतलब देश के संपूर्ण क्षेत्र में, प्रत्येक क्षेत्र में वो प्रगति कर सकता है। और ये स्वतंत्रता मिलेगी कैसे? जब तक जनता के मन में राष्ट्रवादी भावना जागृत नहीं होगी तब तक इस स्वतंत्रता प्राप्त कर पाना संभव नहीं है। 1942 के कांग्रेस अधिवेशन में, कांग्रेस के अधिवेशन में जो कि मुंबई में हुआ था, उसमें नेहरू ने स्पष्ट रूप से कहा था कि मैं राष्ट्रवादी हूं और मुझे राष्ट्रवादी होने पर गर्व है। उनका राष्ट्रवाद, उनका राष्ट्रवाद उदार राष्ट्रवाद रहा है। क्या रहा उनका राष्ट्रवाद? उदार राष्ट्रवाद रहा है। धार्मिक राष्ट्रवाद के प्रति वो कभी नहीं झुके। उन्होंने कभी भी धार्मिक राष्ट्रवाद के प्रति उनकी सहानुभूति नहीं थी। मतलब उन्होंने हमेशा राष्ट्रवाद को तो सराहा है, मतलब राष्ट्रवाद का हमेशा समर्थन किया है कि राष्ट्रवाद होना चाहिए, लेकिन धार्मिक राष्ट्रवाद नहीं। क्या? धार्मिक राष्ट्रवाद नहीं। उन्होंने धार्मिक कट्टरता और सांप्रदायिक दृष्टिकोण को राष्ट्रीयता के साथ जोड़ने का विरोध किया। इसका मतलब समझिए दोस्तों, इसका मतलब बहुत जरूरी है। देखिए, राष्ट्रवाद होना चाहिए मतलब देश प्रेम की भावना होनी चाहिए, एक राष्ट्रवाद का होना आवश्यक है, लेकिन धार्मिक राष्ट्रवाद नहीं होना चाहिए। धार्मिक राष्ट्रवाद से सांप्रदायिकता पनपती है, और जिस देश में सांप्रदायिकता अपने कट्टर रूप में होती है, अपने उग्र रूप में होती है, वहां पर विकास संभव नहीं है। उस राष्ट्र में उचित रूप से विकास संभव नहीं है। तो जनता अपनी सुविधा और शक्ति की खोज प्राचीन परंपराओं से करती है। किसमें करती है? प्राचीन उसकी जो परंपराएं रही है, उन परंपराओं में ही वह अपनी सफलता की या अपनी शक्ति की या अपनी सुविधाओं के लिए उसकी खोज करती है। पंडित नेहरू भारत की मौलिक एकता में विश्वास करते थे। किसमें? मौलिक एकता में विश्वास करते थे। वे भारत में, वे भारत में विविधताओं के होते हुए भी उसकी मूलभूत संस्कृति, सांस्कृतिक एकता को स्वीकार करते थे। उनका स्पष्ट मानना था कि हम जिस राष्ट्रवाद जिस राष्ट्रवाद की स्थापना चाहते हैं उस राष्ट्रवाद में सांप्रदायिक अर्थात कि धार्मिक राष्ट्रवाद या धार्मिक कट्टरता का ना हो, है ना, या नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ में, साथ ही साथ में एक मौलिक एकता होनी चाहिए उस राष्ट्र में। कौन सी एक मौलिक एकता, मतलब कि एक राष्ट्रवाद को लेकर के संपूर्ण जनता एक सूत्र में बंधी हो, मतलब विविधताओं के होते हुए भी एकता का पर्याय उसके अंदर होना चाहिए, एकता होनी चाहिए उस राष्ट्र में। क्लियर है? तो इसी प्रकार से दोस्तों, इसी प्रकार से उन्होंने इसी क्रम को आगे बढ़ते हुए, याद रखिएगा ये सेकंड जो चल रहा है ना, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद के समर्थक, तो ये उसी का एक पार्ट है, राष्ट्रवाद का ही एक पार्ट है। जैसा कि उन्होंने इस पॉइंट में क्या कहा था, उस पॉइंट में कहा उन्होंने क्या कहा यहाँ पर कि उन्होंने धार्मिक राष्ट्रवाद का कभी समर्थन नहीं किया है, है ना। तो धार्मिक राष्ट्रवाद का समर्थन नहीं किया मतलब क्या कि नेहरू जी चाहते थे कि एक ऐसे एक ऐसा ऐसा राष्ट्रवाद आए जो धर्मनिरपेक्ष हो, धर्मनिरपेक्ष हो। और इसी कारण से दोस्तों देखिए, धर्मनिरपेक्षता की बात इन्होंने इन्होंने इस प्रकार से की थी कि आज संविधान में धर्मनिरपेक्षता शब्द का को प्रथम रूप में प्रस्तावना में ही उसको इस्तेमाल कर लिया गया, मतलब उसका प्रयोग कर लिया गया है ना। तो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र आज भारत वर्तमान में किस प्रकार का है, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र ही है, है ना। तो नेहरू जी का जो राष्ट्रवाद था वो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद था। कैसा था? धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद था। नेहरू जी ने स्पष्ट कहा था कि मुझे धर्म की कट्टरता और रूढ़ियां पसंद नहीं है और मुझे प्रसन्नता है कि अब वे वो कट्टरता, धर्म की कट्टरता और रूढ़ियां जो है अब वो कमजोर पड़ रही है, ठीक है ना। क्योंकि इन्हीं धार्मिक कट्टरता और धार्मिक रूढ़ियों के कारण ही देश का बहुत ज्यादा अहित हुआ था, बहुत ज्यादा अहित हुआ था। जनता के साथ जो निचले वर्ग की जनता थी उसके साथ में कई प्रकार से अत्याचार हुआ था। तो इसको लेकर के दोस्तों निसंदेह नेहरू जी सांप्रदायिक सांप्रदायिकता के प्रबल विरोधी थे और वे यह भी मानते थे कि सांप्रदायिकता विदेशी शासन की देन है। मतलब ये कि जब तक ब्रिटिश सरकार भारत में नहीं आई थी उससे पहले उससे पहले भारत में सभी लोग मिलजुल कर रहते थे, सभी संप्रदाय के लोग मिलजुल कर रहते थे। लेकिन विभिन्न संप्रदायों में जो मतभेद उत्पन्न हुआ ये ब्रिटिश सरकार की देन है, ये ब्रिटिश सरकार की देन है। ये भारत में सांप्रदायिक जो कट्टरता थी या सांप्रदायिक जो मतभेद थे ये प्रारंभ से नहीं थे, है ना, मूल रूप से नहीं थे, बल्कि ये ब्रिटिश सरकार के आने के बाद ब्रिटिश सरकार ने जो नीति चलाई अपनी फूट डालो और शासन करो की, डिवाइड एंड रूल्स की जो नीति उन्होंने अप्लाई की भारत पर, उस नीति के कारण यहाँ पर फूट डली है, उस नीति के कारण यहाँ पर मतभेद उत्पन्न हुए थे। तो नेहरू धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष संबंधी विचारों को, जो नेहरू के धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्षता संबंधी विचार थे उसका अल्पसंख्यकों ने उसको बहुत समर्थन किया था। अब देखिए सिंपल सी बात है, उन्होंने इन्होंने धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की बात की, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद की बात की, है ना, इसका समर्थन किया। तो अब धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद का समर्थन किया तो इसका मतलब क्या हुआ कि समाज के जितने भी वर्ग है या जितने भी संप्रदाय है वो एक ही चश्मे से देखे जाए, है ना, एक ही दृष्टि से देखे जाए, उनमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए।
तो अब उस समय में भेदभाव किसके साथ किया जा रहा था? अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होता था, उनके साथ भेदभाव होता था। तो अल्पसंख्यकों ने नेहरू जी के धर्मनिरपेक्ष संबंधी जो विचार थे, इनका बहुत समर्थन किया और इस प्रकार से नेहरू जी ने अपने विभिन्न प्रकार के विचारों से और अपने विभिन्न प्रकार के कार्यों से ही भारतीय जनता का दिल जीता, उनके प्रिय बने। तो दोस्तों, नेहरू जी ने सबसे पहले ये विचार रखा था, कौन सा, कि भारत का जो संविधान बनेगा, भारत का जो संविधान बनेगा वो संविधान ब्रिटिश सरकार के द्वारा नहीं या किसी एक दो व्यक्ति के द्वारा नहीं, बल्कि संविधान सभा के द्वारा बनना चाहिए, संविधान सभा के द्वारा बनना चाहिए। तो ये विचार सबसे पहले नेहरू जी ने दिया था, है ना, सबसे पहले नेहरू जी ने ही दिया था। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, लोकतंत्र को लेकर के नेहरू जी के क्या विचार थे, लोकतंत्र को लेकर नेहरू जी के क्या विचार थे। तो भारत में लोकतंत्र के संस्थापक, भारत में भारत में नेहरू जी को लोकतंत्र के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। नेहरू जी की प्रारंभ से ही लोकतंत्र में आस्था रही है। उन्होंने सदैव लोकतांत्रिक परंपराओं और मान्यताओं का आदर किया है। कहने का अर्थ है कि नेहरू जी प्रारंभ से ही लोकतंत्र के समर्थक रहे थे, मतलब वो चाहते थे कि एक ऐसा राष्ट्रवाद जहां पर जनता में जनता को पर्याप्त रूप से अधिकार दिए जाए, जनता को स्वतंत्रता प्रदान की जाए। तो नेहरू ने लोकतंत्र में गहरी आस, नेहरू की जो लोकतंत्र में गहरी आस्था थी, उस लोकतंत्र की उस आस्था ने भारत को भारत को या भारत के सम्मान को विश्व के सर्वोच्च शिखर तक पहुंचा दिया। समाजवाद में देखिए दोस्तों, नेहरू जी जो है समाजवाद में बहुत विश्वास रखते थे। कारण क्या है कि समाजवाद में समानता पर महत्व दिया जाता है, है ना। और नेहरू जी तो हर एक स्तर पर वो चाहते ही थे कि भारत में समानता स्थापित की जाए, समाज के प्रत्येक वर्ग में एक समानता हो, है ना। और समानता के कारण ही नेहरू जी समाजवाद के प्रबल समर्थक थे, समाजवाद के। लेकिन दोस्तों समर्थ समाजवाद के समर्थक होने के बाद भी उन्होंने लोकतंत्र को लोकतंत्र को ही अपनाया। क्यों अपनाया लोकतंत्र को? क्योंकि क्योंकि रूस में या चीन में देख लीजिए क्या है, समाजवाद है, लेकिन दोस्तों वहां व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं है। समाजवाद में सामूहिक स्वतंत्रता होती है लेकिन व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं होती है। और इस व्यक्तिगत स्वतंत्रता के ना होने के कारण ही जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भी अपनाने से इनकार कर दिया, अर्थात उन्होंने लोकतंत्र को अपनाना उचित समझा। इसी कारण वे साम्यवाद और मार्क्सवाद को भी जो है मार्क्सवाद का भी पक्ष नहीं लेते हैं, मतलब उसका भी समर्थन नहीं करते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा उन्होंने फांसीवाद, नाजीवाद का भी विरोध किया। क्यों किया? क्योंकि यहां पर भी हिंसात्मक क्रियाएं होती है, जनता के साथ कभी भी न्याय नहीं होता, हिंसात्मक क्रियाएं होती है, अधिनायकवादी क्रियाएं होती है।
ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमें कह सकते हैं दोस्तों कि नेहरू जो थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये लोकतंत्र में विचार में विश्वास रखने वाले विद्वान रहे हैं और इनके संपूर्ण विचार धार्मिक या कहें कि धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र में इनका विश्वास रहा है या धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद के साथ ही साथ में धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र में इनका विश्वास रहा है। क्लियर है? नेहरू जी के अनुसार राजनीतिक स्वतंत्रता ही, देखिए अब इन्होंने आगे कहा दोस्तों कि स्वतंत्रता तो ठीक है, लोकतंत्र भी हम स्थापित करते हैं, लेकिन स्वतंत्रता की जब बात करते हैं तो सिर्फ राजनीतिक स्वतंत्रता ही पर्याप्त नहीं है जनता के लिए। राजनीतिक राजनीतिक स्वतंत्रता का मतलब क्या हुआ कि सिर्फ अंग्रेजों से आजाद होना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि अंग्रेजों से आजाद तो हम हो जाएंगे अर्थात राजनीतिक रूप से तो स्वतंत्र हो जाएंगे, लेकिन जब तक देश में आर्थिक असमानता बनी रहेगी तब तक हम किसी भी स्तर पर विकास नहीं कर पाएंगे। अर्थात कि राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ ही साथ हमें आर्थिक स्वतंत्रता की भी आवश्यकता है और आर्थिक असमानता में राजनीतिक लोकतंत्र का कोई मूल्य नहीं रह जाएगा। अगर हम जनता को राजनीतिक रूप से अगर लोकतंत्र प्रोवाइड कर दें और आर्थिक लोकतंत्र ना दें तो फिर जनता किसी भी स्तर पर विकास नहीं कर पाएगी। इसके साथ ही दोस्तों सामाजिक क्षेत्र में समानता के भी वो प्रबल समर्थक रहे हैं, इसलिए उन्होंने न केवल भारत में अस्पृश्यों के विरुद्ध आवाज उठाई, अस्पृश्यता के विरुद्ध आवाज उठाई, बल्कि पूरे विश्व में जो जाति स्तर पर जो भेदभाव होते थे, जैसे कि रंग को लेकर या जाति को लेकर जो भेदभाव होते थे, उसका हमेशा इन्होंने विरोध किया है। इस प्रकार नेहरू के लिए लोकतंत्र एक शासन प्रणाली नहीं बल्कि जीवन दर्शन था। लोकतंत्र एक मात्र एक शासन प्रणाली ना होकर के उनका जीवन मंत्र था, ठीक है ना। चलिए आगे बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट है विश्व शांति और पंचशील। विश्व शांति और पंचशील। अब देखिए जो विचार इनके अभी तक के रहे हैं, राष्ट्रवादी लोकतंत्र संबंधी विचार, ये तो थे इनके प्रधानमंत्री बनने से पहले के, लेकिन विश्व शांति को लेकर के और पंचशील को लेकर के दोस्तों जो इन्होंने अब अपने जो कार्य किए हैं, है ना, जो विचार दिए हैं, वो रहे अब इनके प्रधानमंत्री बनने के बाद। अब ये स्टार्ट होते हैं इनके, मतलब ये कि इनके प्रधानमंत्री बनने के बाद भी इन्होंने विश्व शांति के लिए भी अथक प्रयास किए हैं। साथ ही साथ में विश्व शांति के लिए ही इन्होंने चीन के साथ मिलकर के पंचशील के सिद्धांत प्रतिपादित किए थे, जिसमें पांच सिद्धांत दिए गए थे जिनका पालन विश्व के प्रत्येक राष्ट्र को करना चाहिए, जिससे जिससे कि दोस्तों एक आ, विश्व शांति तो स्थापित होगी ही होगी, साथ में सभी देश सह अस्तित्व के साथ आगे बढ़ने के लिए प्रयत्नशील हो सकेंगे, ठीक है ना। तो विश्व शांति, नेहरू प्रारंभ से ही विश्व शांति और शांतिपूर्ण सह सह अस्तित्व के समर्थक रहे हैं। उन्होंने विश्व को दो महायुद्ध, उन्होंने जो है दोस्तों दो महायुद्ध, विश्व के दो महायुद्ध देख चुके थे और उन महायुद्धों का जो विनाशकारी परिणाम सामने आया था उनको देख चुके थे। इसीलिए उनका मानना था कि सभी देश अलग-अलग विचारधारा के होने के बाद भी शांति के साथ रह सकते हैं, सह अस्तित्व के साथ रह सकते हैं। नेहरू जी ने विश्व में बढ़ते तनाव को कम करने के लिए उन्होंने सभी राष्ट्रों को किसी भी गुट में शामिल ना होकर के, अर्थात दोनों गुटों से, दोनों गुट कौन कौन से, एक साम्यवादी गुट और एक पूंजीवादी गुट, है ना, एक अमेरिकी गुट और एक रूसी गुट, दोनों गुटों से अलग रहने का विचार इन्होंने दिया था। क्लियर है? तो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीति के लिए उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में, अर्थात कि विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए ही इन्होंने 1954 में चीन के प्रधानमंत्री चाओ एन लाई के साथ मिलकर के पंचशील के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। और वो पंचशील का सिद्धांत कुछ इस प्रकार था। पहला था, पहला था कि प्रत्येक देश की, प्रत्येक देश, प्रत्येक देश अन्य देश की अखंडता और संप्रभुता का पहली बार सम्मान करे। दूसरी कंडीशन थी कि एक दूसरे पर आक्रमण ना करे। जो भी इस सिद्धांत को अपनाते हैं वो एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करेंगे, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, समानता और हित की भावना रखेंगे, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और आर्थिक सहयोग बनाए रखेंगे, एक दूसरे के साथ सहयोग बनाए रखेंगे। तो ये दोस्तों ये पांच बिंदु थे जो कि पंचशील सिद्धांत के तहत अपनाए गए थे। और प्रारंभ कहां से हुआ था? चीन और भारत के साथ प्रारंभ हुआ था। और ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में ही चीन के प्रधानमंत्री चाओ एन लाई के साथ में ये सिद्धांत को अपनाया गया था। क्लियर है ना? तो दोस्तों नेहरू का विश्वास था कि यदि इन पंचशील के सिद्धांत को अपनाया जाता है, विश्व स्तर पर अगर अपनाया जाता है, तो अंतरराष्ट्रीय संबंधों में तो विश्व को आशंका की दृष्टि से बचाया जा सकता है या मुक्ति दिलाई जा सकती है और एकता की भावना प्रत्येक राष्ट्र में जगाई जा सकती है। हालांकि हालांकि चीन ने पंचशील के सिद्धांत को अपनाने के बाद भी इस पंचशील की आड़ में भारत को धोखा दिया है। कैसे? कि उन्नीस सौ बासठ में उसने भारत पर आक्रमण करके और पंचशील के सिद्धांत का उल्लंघन कर चुका था। लेकिन फिर भी नेहरू जी ने अपना रास्ता नहीं बदला, उन्होंने फिर भी पंचशील व शांतिपूर्ण सह अस्तित्व का मार्ग अपनाए रखा। क्लियर है? तो इससे भी प्रतिपादित होता है, ये होता है, ये दृष्टि, ये साबित हो जाता है कि नेहरू जी नेहरू जी जो है पंच शांतिपूर्ण सह अस्तित्व में पूरी तरह ही विश्वास रखते थे। अर्थात कि वसुधैव कुटुंबकम की जो ये रीति चली आई है प्राचीन समय से भारत भारत में, उसको और प्रबल बनाने में नेहरू जी ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है।
क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं दोस्तों एक शॉर्ट में आपको पंचशील का सिद्धांत समझ आया होगा, पंचशील का सिद्धांत समझ आया होगा। और अगर मैं आपको यही बताता हूं, अगर आपको इसको और विस्तार से पढ़ना है तो हमने थर्ड ईयर में, थर्ड ईयर की पॉलिटी वाले सेशन में इसको और पूरे विस्तार से इसको पढ़ाया है, आप वहां जाकर के उसको और डिटेल में पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। पंचशील का सिद्धांत और ये गुटनिरपेक्षता की नीति, इनको हम पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है। और आपके यहाँ पर सिलेबस के अकॉर्डिंग एक थोड़ा शॉर्ट में फिनिश कर रहे हैं, लेकिन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से आपको सफिशिएंट डाटा मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, don't worry, ठीक है ना। बस आप इसको थोड़ा समझ लेंगे व्यवहारिक रूप से तो आपको ये एकदम ईजी हो जाएगा। एक बार लेक्चर देखने के बाद में आप अपने बुक से इसका रिवीजन जरूर करें, जिससे कि आपको पूरा पूरी तरह से आपकी ये जितने भी ये कंसेप्ट हैं ये पूरे क्लियर हो जाए, है ना। नेक्स्ट है दोस्तों गुट निरपेक्षता की नीति। क्या होती है गुट निरपेक्षता की नीति? गुट निरपेक्षता की नीति का मतलब सिंपल व्यवहारिक रूप से तो ये है दोस्तों कि आ, अलग पृथक किसी भी आ, किसी भी देश के साथ में मिलकर, मतलब कि उससे देखिए उस समय में उस समय में जो है पूरा विश्व दो भागों में बढ़ रहा था। दूसरे विश्व युद्ध के बाद में क्या हुआ, शीत युद्ध प्रारंभ हुआ। और शीत युद्ध प्रारंभ हुआ तो कब होने लगा था दोस्तों, ये ये होने लगा था दूस, दूसरे विश्व युद्ध के बाद में शीत युद्ध प्रारंभ हुआ तो उस प्रारंभ शीत युद्ध के कारण पूरा विश्व दो गुटों में सम्मिलित होने लग गया था। एक अमेरिका की तरफ कुछ देश थे जो अमेरिकी गुट में शामिल होने लग गए थे, जिसे पूंजीवादी गुट कहा जाता है, और कुछ देश थे जो रूसी गुट में शामिल होने लग गए थे, जो कि साम्यवादी गुट कहा जाता है, है ना। तो भारत चाहता था कि अगर, भारत का मानना यह था कि अगर पूरा विश्व दो गुटों में बढ़ गया तो फिर तीसरे विश्व युद्ध से इस विश्व को कोई नहीं बचा सकता, तीसरा विश्व तो पक्का होके ही रहेगा। तो इसी कारण से नेहरू जी ने गुट निरपेक्षता, अपनी विदेश नीति में गुट निरपेक्षता नीति अपनाई। क्या अपनाई? गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई। इसका मतलब होता है कि ना हम अमेरिकी गुट में शामिल होंगे और ना ही हम रूसी गुट में शामिल होंगे, हम पृथक रहेंगे, अलग रहेंगे। लेकिन लेकिन व्यवहार के दृष्टिकोण से पूरे विश्व के सभी राष्ट्रों के साथ में एक समान व्यवहार रखेंगे, जिससे कि हम किसी का सहयोग कर भी पाए और कोई हमारा, जिससे हमें जिसके सहयोग की आवश्यकता है उसका सहयोग हम प्राप्त भी कर सके, ठीक है ना। तो इस प्रकार की नीति को अपना अपनाने का उद्देश्य नेहरू जी का न केवल न केवल भारत को युद्ध से बचाना था, बल्कि बल्कि युद्ध के विनाश से मानवता को भी बचाना इनका प्रमुख उद्देश्य रहा था। दूसरे विश्व युद्ध के बाद में शीत युद्ध प्रारंभ हुआ, संपूर्ण विश्व दो गुटों में विभाजित हो चुका था, दोनों पक्षों के ना, ठीक है ना, ये मैं आपको बता ही चुका हूं। क्लियर है। तो नेहरू जी ने घोषणा की थी, किसके बाद में घोषणा की थी दोस्तों? जब उन्होंने अपनी विदेश नीति में गुटनिरपेक्षता की नीति को अपना लिया, उसके बाद उन्होंने घोषणा की कि भारत की विदेश नीति स्वतंत्र है। क्या कहा उन्होंने? कि भारत की विदेश नीति क्या है? स्वतंत्र विदेश नीति है, वह गुटों से अलग रहने की नीति है, भारत सभी देशों से समान आधार पर व्यवहार करेगा, किसी पक्ष में शामिल नहीं होगा। नेहरू ने विश्व के नव स्वतंत्र देशों को विदेश नीति में गुट निरपेक्षता का जो सिद्धांत दिया या जो मार्ग दिखाया, किसको? जो देश नए नए स्वतंत्र हुए थे, भारत के समय में या भारत से पहले या भारत के बाद में जो देश नए स्वतंत्र हुए थे उन देशों को विदेश, उनकी विदेश नीति के लिए गुट निरपेक्षता का सिद्धांत उन्होंने दिया, गुट निरपेक्षता का सिद्धांत दिया या मार्ग दिखाया, और जिसके का परिणाम पता क्या हुआ कि आज गुट निरपेक्ष आंदोलन खड़ा हो चुका है, गुट निरपेक्ष आंदोलन खड़ा हो चुका है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट चल चुका है, जिसमें लगभग 114 देश शामिल है। और जब जब इन पिछड़े हुए देशों, देश जब एकजुट होकर के जब खड़े होते हैं किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन पर, तो इन 114 देशों के नेतृत्व कर रहे जिन जो देश नेतृत्व करते हैं उनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि वो कोई एक या दो राष्ट्र नहीं है, बल्कि 114 देश खड़े होकर के बात करते हैं, तो कोई भी महाशक्ति इनको इग्नोर नहीं कर सकती, नजरअंदाज नहीं कर सकती, इनकी उपेक्षा नहीं कर सकती। इसलिए इन्होंने गुटनिरपेक्षता नीति का पालन किया था। क्लियर है दोस्तों? उम्मीद करता हूं सेशन आपको व्यवहारिक रूप से और शॉर्ट में समझ आया होगा, कहीं पर कोई डिफिकल्टीज नहीं रही होगी, वो मैं आपको बता ही चुका हूं। इसमें पूरे विस्तार से जो पढ़ने वाले पढ़ने वाले कंसेप्ट थे दोस्तों, एक एक गुटनिरपेक्षता मैं आपको बहुत डिटेल में लगभग चालीस मिनट के आसपास की क्लास है सिर्फ गुटनिरपेक्षता पर, वो मैं आपको पढ़ा चुका हूं। एक बार आप सर्च करेंगे तो आपको इजीली वो सेशन मिल जाएगा। लिख दीजिए है ना गुटनिरपेक्षता नीति बाय लोधा जी सर या LODHAJI CLASSES, तो आपको इजीली वो क्लास मिल जाएगी आप लोगों को। बीए थर्ड ईयर की पॉलिटी में है, मैं इतना बता दूं आप लोगों को। इसके अलावा दोस्तों आपको पंचशील भी आपको पूरे विस्तार से पढ़ना चाहिए अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो। और अगर आप बीए सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो कोई टेंशन ही नहीं है, इतना डाटा आप लोगों के लिए सफिशिएंट है। क्लियर है? आइए दोस्तों मिलेंगे अब नेक्स्ट सेशन में। जो अगला सेशन होगा हमारा वो होने वाला है सुभाष चंद्र बोस पर। सुभाष चंद्र बोस से संबंधित सभी प्रकार के विचारों को जानने का, समझने का प्रयास करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। टेलीग्राम अगर ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you, thank you, धन्यवाद।